नमस्कार दोस्तों आप सबको मम्ता की जिंदगी में प्यार और मम्ता भरी स्वागत है मैं हूं मम्ता शंकरी आज यह वाला सांबर बनाना दिखाऊंगी मैं कैसे बनाती हूं यह क्या है अब देख लीजिए एक स्पेशल है हमारा गाउं वाला सांबर है हमारा गाउं का स्पेशल है तूरा गाउं में यह ज्यादा बनता है जिला में यह बताऊंगी मैं एक लीजिए यह हमारे हैं यह होता है ज्यादा होता है इसका आम का है यह आम का सीजन में यह बनता है ज्यादा होता है यह आम है ना नार्मल हाइब्रीड आम नहीं है मतलब जो मिलता है ने जो मलिका होगा बंगन पली कुछ भी यह सब हाइब्रीड है वह वाला नहीं है य जंगल में होता है यह एक्चुली ओरिजिनल आम है यह बहुत अच्छा होता है मतलब टेस्टी एक कट्टा भी जाद रहता है और कोई-कोई आम मीठा रहता है कुछ-कुछ इसका जो चोटा वाला आम का चोटा वाला कच्चा जो होता है न चोटा क्या आप खेयरी बोलते हैं दूары को चाही है। जंगल वाला पेट से होता है जंगल में है इसका गुटली गिर पेड़ी में बहुए ज्यादा होता है मतलब जंगल नहीं है हमारा गर का ही एक पीछे का जगा होता है जंगल जैसे होता है गर में ही वो सब में यह होता है ज्यादा पेड होता है गरों में तो मिलता है बहुत ज्यादा मिलता है तीन चार पेड रहता है किसी किसी गर में तो कितना मिलता है देखिए तो हर गर में य इसी का कुछ कुछ संबर बनता है इस इसका लग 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 लग, variety संभर बनता है यह एक बना रहे, यह गाउं से लाए हैं लो कोई हमेरे friend गाउं سے लाके दिए हम ढ क्यों तो इसको न धो sentence P पूरा निकल के देख देखना पड़ता है उसमें कभी कीड़ा भी हो जाता है तो देखके बीना कीड़े का तो इसको इसे निकल के डालेंगे अईसे पूरा ड द Jake बूरा काटके नहीं डलते हैं हाथ से द लेते हैं है उसको दिकल के पीछे का हemi है मैं 38 इस चिलकेने के हाथ से निकल के डालेंगे इसस समबर बनेंगे यह हमारे गवानवीं कच्चा भी बहुत ज्यादा हाते हैं हम बच्चों को तो बहुत पसंद होता है वो बाकी बच्चे लोंनको हम भी इस बड़े भी काते हैं इससे खाने ऀाने महें बहुत अच्छे लगता लगते हैं संसों बना कॉना आम में आता है वह रस भी बहूत ज़्यादा रहता है कच्छ मेह तो कच्छ वाला भी बहूत ज्यादा बनता है उसमें टीख है कि फॉक के जिये उसमें ही है वह आम कॡ़ा टालेंगे जितना उतना बद्रह जाया हॹंगी हुआ दालेंगे और यह आम कट ज्यादा है नहीं सेर गूर्ड बी डालना पड़ता है और पाने डालके उबालेंगे तो जो आम पकने तक बहलेंगे पकाएंगे फिर चावल के साथ काना अच्छा लगता है हमारे गाउं में चावल भी बॉय ड्रेस ज्यादा काते हैं मैं दिखाएं न आपको लाल वाला जो रेड ड्रेस रेड ड्रेस नहीं है वो धान को पका के बनाते हैं वो चावल मेरा खाने में बहुत अच्छा लगता है यह थेखे अच्छे से उबल गया पगया पकने वाला है थोड़ा सा और पकना होगा यह देखे चिलका अच्छे से पगया उसको चूसके निकालेंगे हम अभी गुट्ली में नमाक तीका सब कुछ है उसमें और कटापन भी है मीटापन लगता है क्षानी के टाइम में और क्षाने के सबनेसाथ चाओल के सासाथ कच्छा कि अच्छे से बन गया ती का भी है मिठा भी है सब स्ट्रॉंग बनाएंगे तो बहुत अच्छा लगते समें एक सब्सक्राइब के साथ कहा सकते हैं हमारे हैं ये सब कॉमन आम के टाइंब में कठील के टाइμ में अब हुछ जादा होता है का पिकाजु होता है काजूवला वह भी स्मेल हुता हुता है तीनों मिलके घर्एक अलगी नाजाता है हमारे गाउं में साफ गर्वो साफ सफाई रखो तो अलगी आ जाता है क्टल का भी बहुत गाड़ा रहता है आमका भी सब मिल के एक यह विस्ट भी नहीं करते हैं सब्सक्राइब करें एक वेस्ट भी नहीं इसमेट बनाते हैं और पायसा बनाते हैं और उसका पापड जैसे बनता है बहुत कुछ कुछ बनता है यह वाला हम स्प्पेशली जो हाइब्रीड हम सिर्फ काएंगे और कुछ नहीं बाके सब इसमें बनाएंगे कि यह तड़का उसको लगाएंगे मिर्ची सरसों हमेशे जैसे तड़का बनाके डालेंगे तो हमार यह केक इसमें मदलओ के सामने प्लेट में नहीं हम्रुक के पत्ते में कते हैं गाव में के लेकर पत्ते होते होगा उसमें खाएंगे तो बिर को के साथ के साथ एगुटली बी मंदम रहेएंगे इतना खाते हैं हपएक टोंतय है सब कुछ रोज कुछ सांबर बना जाता सब्सक्राइब तो समझ कमने यह भी वह व्ला एजगल box ऊंब्सक्ला में ना थी नाटी और भुझती बोलते हैं का हque Α seller होता है तो आप कमेंट में बता द्यजी आफ सब कम मिलता है शहर में आके रह रहे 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 हैं हम लोग बंगलु में आखे तो कोई गांभोहों जाते हैं तो लेके आते हैं अभी वह hiring हमेरे विफ़लोगाूँ वाले गाउँ जाके आगे उनके घर से लाये हैं है तो हमें भी देदिये तोचार तो यह यह बनी गया झार कर आए घ्डा है मीठा फोद् represents टोइना खटा है इसलिए थोड़ा में सांबर बनेंगे इसे उसमें मीठा डाल के गूट डाल के जैसे बनता तब कर डाल रहे हैं तड़का बन गया और अभी तड़का में डाल देंगे त्रामबर में ये करणी पत्ता थोड़ा पानी सूपने तक उसमें फ्राइई करना हे नहीं तो वह स्मेल नहीं आएगा थोग के राखी हो ने वह कट्ड़ा दोई हुना उसका कच्छापन जाने तक थड़ा थड़के के साथ प्राइब करना है बाद में उसमें डाल देंगे संबर में बहुत टेस्ट है सब खटा मीटा तीखा सब मिलक के एक अच्छा असर टेस्ट आ जाता है उसमें कि अंका गोज्जू बोलते हैं हम लोग आमका माम नहींआ नों गोज्जू बोलते हैं हो देखिये इसमें इधरकर लगा देंगे हुए हो ओ कड़ी पता बड़ा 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 पता है इसले जाधा लग रहा है इसे डाल देंगे तो हो गया आपको कैसे लगा ये बाला संबर बनाना भी बहुत आसान है ना आपके हाँ आम मिलता है तो आप बना लीजे तो आपका अच्छा लगा तो लाइक कीजेगा शेयर कीजे सब्सक्रीब कीजे अगले वीडियो में मिलते हैं तरते के लिए धनिवा